हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल BC centre में। तो आज के इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं BBMKU यानी कि Vinod Bihari Mahato Kolchani university Dhanbad semester 6 का, जिनका सेशन 21 से 24 होगा, पॉलिटिकल साइंस का core 14 का। हालांकि चाहे आप semester 6 में अभी हो या तो जो स्टूडेंट निकल गए हैं, ठीक है, लगभग लगभग सभी के लिए क्वेश्चन सेम ही रहता है, ठीक है। एक दो क्वेश्चन इधर उधर करते हैं, बाकी लगभग लगभग क्वेश्चन सेम ही रहते हैं। इसके बावजूद प्रीवियस ईयर में क्या पूछा गया सब चीज़ को देखते हुए, बुक में क्या क्वेश्चन है, सिलेबस क्या है, ठीक है, सभी चीज़ को देखते हुए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का, ठीक है। तो कौन कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा, सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा कि जो जितने सारा क्वेश्चन है टोटल क्वेश्चन, फिर दिखाएंगे सिलेबस, उसके बाद मैं आपको बता दूंगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। इसमें से जितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको सेलेक्ट करके दे रहा हूँ, सभी का आंसर बना हुआ है, ठीक है। एक या दो का नहीं बना होगा तो मैं उसको बना दूंगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर के चेक कीजिए, या तो अगर वहाँ नहीं मिलता तो आप प्लेलिस्ट में जाइएगा और सबसे नीचे करते जाइएगा तो BBMKU core 14 के नाम से आपको मिल जाएगा। हाँ, वीडियो के ऊपर core 13 लिखा होगा तो घबराना नहीं कि मुझे तो core 14 पढ़ना है, यहाँ core 13 लिखा हुआ है, ठीक है। क्योंकि जब पहले हम स्टूडेंट को पढ़ा रहे थे ना तो यही सब क्वेश्चन core 13 में पढ़ना था, ठीक है। तो वहाँ पे core 13 लिखा होगा तो टेंशन मत लेना, बस ये देखना कि क्वेश्चन मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है, बस यही देखना आपको, ठीक है, और कोई दिक्कत नहीं है। चलिए देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन क्या आपका, vyavaharwad की आलोचनात्मक समीक्षा करें। हम एमसीक्यू क्वेश्चन भी करवा दिए, जाकर के देख लीजिएगा, ठीक है। फिर दूसरा है उत्तर vyavaharwad की विशेषताओं का वर्णन करें। तीसरा है राजनीतिक सिद्धांत के स्वरूप एवं पुनरुत्थान का वर्णन करें, हम आपको लास्ट में इंपॉर्टेंट भी बता देंगे। चौथा है विचारधारा के अंत के संबंध में हुए विवाद की व्याख्या करें। पांचवा लोकतंत्र के उदारवादी सिद्धांत। छठा है नागरिकता से आप क्या समझते हैं, इसके विभिन्न सिद्धांत। सेवन नंबर है राजनीतिक सिद्धांत की नूतन प्रवृत्ति यानी कि नवीन नया प्रवृत्ति है, ठीक है। आठवां है मार्क्स के सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन के सिद्धांत का परीक्षण करें। नाइन नंबर है सामाजिक एवं राजनीतिक परिवर्तन क्या है, सामाजिक एवं राजनीतिक परिवर्तन के गांधीवादी दृष्टिकोण का वर्णन करें। टेन नंबर है आदर्श नागरिकता के मार्ग में कौन कौन सा बाधाएं हैं। उसके बाद शॉर्ट्स क्वेश्चन भी मैंने सेलेक्ट किया है, बहुसंस्कृतिवाद और राजनीतिक सिद्धांत के पतन के बारे में, ठीक है। ये दो क्वेश्चन मैंने खुद से सेलेक्ट किया। ये टोटल क्वेश्चन आपको कहीं बुक भी अगर लिए होंगे तो उसमें भी देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। हाँ, ये जो 11 और 12 नंबर है वो आपको देखने को नहीं मिल रहा होगा क्योंकि मैं अपने से लिया हूँ, ठीक है। उसके बाद सिलेबस देखिए, ये आपका टोटल सिलेबस में 8 टॉपिक्स पढ़ने हैं, ठीक है। और जिसको मैंने रेड कलर किया वो सारा इंपॉर्टेंट है, जैसे vyavaharwad और उत्तर vyavaharwad, राजनीतिक सिद्धांत के पतन, राजनीतिक सिद्धांत की प्रकृति के पुनरुद्धार या तो पुनरुत्थान, बात एक ही पड़ता है, ठीक है।
ध्यान दीजिएगा, राजनीतिक सिद्धांत के पतन के बारे में भी क्वेश्चन आ सकता है या तो फिर राजनीतिक सिद्धांत के हर्ष के बारे में, पतन या हर्ष एक ही है, ठीक है। फिर लोकतंत्र के सिद्धांत का उदारवादी और बहुलवादी, ये दोनों इंपॉर्टेंट है क्योंकि पिछले बार मार्क्सवादी पूछ चुका है तो मार्क्सवादी तो बार बार नहीं पूछेगा, ठीक है। तो उदारवादी और बहुलवादी इंपॉर्टेंट होने वाला, उनमें से भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट उदारवादी है, ठीक है। और जो पहला क्वेश्चन है आपका, देखिए यहाँ पे व्यवहारवाद और उत्तर व्यवहारवाद, ये दोनों में से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, तो व्यवहारवाद, लेकिन दोनों पढ़ के जाना, उत्तर व्यवहारवाद और व्यवहारवाद भी, ठीक है। छठा नागरिकता का सिद्धांत और आठवां राजनीतिक एवं सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत, ये टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, बट आपको टॉपिक्स नहीं देखना, चलते हैं सीधे सीधे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर। तो जो रेड कलर किया हुआ है वो इंपॉर्टेंट है, जैसे व्यवहारवाद की आलोचनात्मक समीक्षा करें, ये सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको अच्छे से पढ़ के जाना है। दूसरा भी आपको देख लेना है, ठीक है। फिर तीसरा राजनीतिक सिद्धांत के स्वरूप और पुनरुत्थान का वर्णन करें, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा। उसके बाद चौथा नहीं, क्योंकि चौथा क्वेश्चन आ चुका है पिछले साल में, मुझे नहीं लगता कि इस बार देगा, ठीक है। फिर लोकतंत्र के उदारवादी सिद्धांत, इसके पहले मार्क्सवादी सिद्धांत पूछ चुका है, अब बचा दो चीज, उदारवादी और बहुलवादी। तो उदारवादी आप लोग देख लीजिएगा, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, और अगर टाइम मिले तो बहुलवादी भी देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद छठा नागरिकता से आप क्या समझते हैं, सभी का वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है, आंसर के साथ में। उसके बाद नेक्स्ट है एट नंबर, मार्क्स के सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन सिद्धांत का परीक्षण करें। ये आठवां और नौवां एक ही क्वेश्चन एक तरह से देखिएगा तो, ठीक है। लेकिन आठवां में मार्क्स के सामाजिक राजनीतिक पूछ रहे हैं, जबकि नाइन नंबर में गांधीवादी का सामाजिक और राजनीतिक पूछ रहा है। तो गांधीवादी वाला पिछले साल आ चुका है, तो चांसेस है इस बार कि मार्क्स के सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन आएगा, ठीक है। ये हो गया। तो जो जो मैंने रेड कलर से किया हुआ वही आपको पढ़ के जाना है। अगर आपके पास समय है तो जिसको मैंने रेड कलर नहीं किया वो भी आप पढ़ के जा सकते हैं अपने बेहतर रिजल्ट के लिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे शॉर्ट्स में बहुसंस्कृतिवाद आ सकता है, या तो फिर राजनीतिक सिद्धांत के पतन के बारे में आपको पढ़ के जाना है। इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना दी हूँ, अच्छे से पढ़ के जाइएगा, ज़्यादा हार्ड नहीं है, ठीक है। चलिए इस प्रकार से हो गया MCQ question and long answer, सभी का वीडियो आपको मिल जाएगा, जिसका नहीं मिलेगा उसका हम प्रयास करेंगे कि करवा दें। जाइए दोस्तों में शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।